आज हम लेकर आए हैं शादियों में बनने वाले नरम नरम कढ़ी पकौड़े की रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। kadhi badhi बनाने के लिए हम यहाँ पर 1 कप बेसन ले लिए हैं चाल कर। सबसे पहले हम पकौड़े की तैयारी करेंगे। तो एक बड़ा बर्तन ले लिए हैं। अब इसी में हम बेसन को पलट देंगे। अब इसी में 1/4 चम्मच नमक, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर ले लिए हैं, डाल देंगे। 1/4 चम्मच अजवाइन ले लिए हैं, अब डाल देंगे। अब इसका बैटर बनाएंगे। पहले इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि हम पकौड़े के लिए बैटर बना रहे हैं, तो हमें गाढ़ा रखना पड़ेगा। देखिए बैटर बनकर रेडी हो गया है पकौड़े के लिए। अब इसको 10 मिनट रेस्ट पर छोड़ेंगे। कढ़ी बनाने के लिए हम 1 कटोरी बेसन ले लिए हैं। अब इसी में 1/4 चम्मच हल्दी, 1 छोटा चम्मच नमक डाल देंगे और यहीं पे 1 कटोरी दही डाल देंगे। बेसन को दही के साथ अच्छे से फेंटेंगे और पतला घोल तैयार कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर बढ़िया पतला एक घोल तैयार कर लेंगे। बेसन के गुठली इसमें नहीं रहना चाहिए, एक भी इसमें गुठली रहना नहीं चाहिए। अच्छे से इसको फेंटना है। देखिए इतना पतला कढ़ी के लिए घोल तैयार होना चाहिए। तो हम तैयार कर लिए हैं घोल। 10 मिनट हो चुका है। अब पकौड़े तलेंगे। पकौड़े तलने के लिए अब कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे। तेल गरम हो गया है। अब पकौड़ा तलेंगे। आंच को मीडियम रखेंगे। छोटे बड़े पकौड़े आप अपने पसंद से बना सकते हैं। दोनों तरफ से पलटकर फ्राई कर लेंगे।
कितने अच्छे तरीके से पकौड़े हमारे फूल रहे हैं। तो इसको दोनों तरफ से अच्छे से पका लेना है पलटकर। पकौड़े अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, अब हम निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों, कितने अच्छे तरीके से हम पकौड़े बना लिए हैं। अब हम छौंक लगाएंगे कढ़ी में। तो आधा छोटा चम्मच जीरा और 2 लाल मिर्च, 2 चम्मच तेल में डाल देंगे। तड़के को अच्छे से हम पका लेंगे। देखिए तड़का हो गया है तैयार। अब जो बेसन का घोल बनाए थे वो डाल देंगे। डालकर मीडियम आंच में चलाते रहेंगे, इसको पका लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको पकाना है, नहीं तो गाढ़ा हो जाएगा, फिर कढ़ाई में लग कर जल जाता है। तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर पकाना है। 5-7 मिनट चलाते हुए पानी डालकर इसको पका लेंगे। दोस्तों kadhi को मीडियम आंच में पकाना है चलाते हुए, ताकि जले ना। जैसे जैसे ये पकेगा वैसे वैसे ये गाढ़ी होती जाती है। 5 मिनट हो गया है। अब इसमें हम पकौड़े डाल देंगे, चला लेंगे और फिर से 2 मिनट चलाते हुए पका लेंगे। kadhi बन चुकी है। अब हम गैस बंद कर देंगे।
तो देखिए दोस्तों, हमारा kadhi pakora नरम नरम बनकर तैयार हो गया है। बहुत स्वादिष्ट और टेस्टी बनता है। आप लोग भी मेरे विधि से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें।